स्री शिवाई नमस्त ब्याम दर्शिकों शनिवार का दिन नौ ग्रहों के परिवार में नयाय के देवता माने जाने वाले शनिदेव को समर्पित होता है पीपल के पेड में शनिदेव का वास माना जाता है इस संबंद में ब्रह्म पुरान में एक प्रसंग के बारे में भी बताया गया है इसके अलावा 118 अध्याई में इनका वर्णन किया गया है जिसमें सनीदेव कहते हैं कि मेरे दिन अर्थात शनिवार को जो मनुष नियमित रूप से पीपल के वरक्ष का इसपर्ष करेंगे उनके सब कारे सिद्ध होंगे तथा मुझसे जो उनको कोई पीडा नहीं होगी उससे आप अपने पीडाओं को हर लेंगे यानि आपको कोई पीडा है तो आप पीपल के व्रक्ष को इसपर्ष जरूर करें शनिवार को प्राता काल उटकर पीपल के व्रक्ष के दर्शन करें और उन्हें इसपर्ष करें उन्हें ग्रहों की वज़े से उत्पन पीडा नहीं होंगी शनिवार के दिन पीपल के फेट से जुड़े कुछ उपाय हैं जो हम आपको बताने वाले हैं जो आपके सारे दुख तकलीफें दूर हो जाएंगी और आपके जीवन में लक्षमी का वास होगा यदि आप गरीब हैं आपके जीवन में धन संबंदी कोई परिशानी चल रही है आपके पारिवारिक संबंदी कोई परिशानी चल रही है आपको कारोबा नहीं चल रहा है तो एक छोटा सा उपाय जरूर कीजिए प्राता काल या उपाय कर सकते हैं या फिर शाम को यहा उपाय कर सकते हैं दोनों वक्त में से कभी भी कर सकते हैं आपको एक लोटा जल लेना है उसमें थोड़ी सी काली तिल मिला लेनी है और एक तिल के तेल का दीपक ले लेना है लंबी बाती वाला मिठी का दीपक ले सकते हैं या फिर आटे का बना ले और एक पीपल का पत्ता लेना है थोड़ी सी काली तिल उसका उपर रखना है और एक सिक्का ले लेना है कुछ कितने भी पैसे आप रख सकते हैं उसके उपर स पीपल के व्रक्ष पर समर्पित करने के बाद आप घी का दीपक जला दें और दीपक जलाने के बाद में पीपल के पत्ते के उपर काली तील और एक सिक्का रख करके अपनी मनोकामना बोलें और पीपल के व्रक्ष के नीचे उसे रख दें रखते समय आप अपनी मनोकामना ज उपाय करना है और आपको तीसरे सनिवार की तो जरूरत नहीं पड़ेगी वैसे भी आपके सारे काम बनते नजर आएंगे आपको तो दर्शकों और भी कई उपाय हैं जो हमने हमारे चैनल पर डाल रखे हैं अगर आपके जीवन में कोई भी परेशानी हैं किसी भी कारे को स्क्राइब जरूर कर लीजिएगा अधिक से अधिक लोगों को भी जोड़िएगा ताकि उन्हें भी इन उपायों के बारे में जानकारी प्राप्त हो और वे भी अपने समस्याओं का समाधन पा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में श्रीशवाय नमस्तु भ्यम